नमस्कार दोस्तों, निमाड़ के लोग खंडवा से सनावद के बीच हवामान परिवर्तन के पश्चात ट्रेनों के संचालन का लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं, लेकिन अभी तक उन्हें सौगात नहीं मिली। आप ताज़ा नज़ारा देख रहे हैं खंडवा स्टेशन प्लेटफॉर्म नंबर पाँच पर, जहां पर जो निर्माण कार्यों के लिए मालगाड़ी बेलास्ट भर के डीजल इंजन की सहायता से गुड़ी की तरफ ले जाने के लिए वह खड़ी हुई है। साथ ही जो प्लेटफॉर्म नंबर चार है उस पर शेड बनाने का कार्य यहाँ पर किया जा रहा है। वहीं जो लिंकिंग का कार्य था, ट्रैक को प्लेटफॉर्म नंबर तीन के ट्रैक से लिंक किया जाना था, वह अभी तक शुरू नहीं हुआ है। साथ ही सुनने में यह आ रहा है कि रेलवे के द्वारा जो उपकरण इंटरलॉकिंग कार्य में लगने हैं उसकी निविदा बुलाई गई है और जल्दी ही उनकी आपूर्ति होते ही यह कार्य शुरू कर दिया जाएगा। इस बीच जीएम साहब के दौरे के पश्चात भी जो प्लेटफॉर्म नंबर चार का अधूरा कार्य था वह भी आगे नहीं बढ़ाया गया। इस प्लेटफार्म को फुल लेंथ प्लेटफार्म बनाया जाना था, लेकिन रेलवे के द्वारा अपने हिसाब से ही इसको आधा अधूरा बना दिया गया है और यह एक केवल महज साइडिंग प्लेटफार्म ही बनकर रह गया है, जिसका कोई उपयोग गाड़ी खड़ी करने या फिर ट्रेनों के आवाजाही में नहीं किया जा सकेगा। परंतु रेलवे को जो पूरा प्लेटफार्म यहाँ पर बनाना था, काफ़ी जगह पूर्व में उपलब्ध थी प्लेटफार्म नंबर चार और पाँच के मध्य में, लेकिन उसका उपयोग ना करते हुए यह कार्य अपने हिसाब से कर दिया गया है। आने वाले भविष्य में ट्रेनों को खड़ा रखने में जो खंडवा स्टेशन है उस पर परेशानी आ सकती है, लेकिन रेलवे अपनी हठधर्मिता नहीं छोड़ रहा है और कार्य में किसी भी प्रकार की तेज़ी यहाँ पर नहीं दिखाई दे रही है, जिसका साफ नज़ारा हम पिछले साल डेढ़ साल से देख रहे हैं कि जो कार्य दिसंबर 2023 में पूरा हो जाना था प्लेटफॉर्म नंबर चार के निर्माण का, वह अभी तक अधूरा पड़ा हुआ है। सीआरएस निरीक्षण के पश्चात भी यह जो कार्य है अपने अंजाम तक नहीं पहुंच पाए। इस बीच जो मध्य रेलवे मुंबई के जीएम साहब का दौरा था, उन्हें दिखाने के लिए ज़रूर प्लेटफार्म पर कार्य चल रहा है, इस तरह की गतिविधियां दर्शाई गई, लेकिन उनके जाने के पश्चात में अभी तक यह कार्य को पूरा नहीं किया जा सका है। और ऐसा ही कुछ हाल प्लेटफॉर्म नंबर छः की तरफ भी देखने में आ रहा है। इसके कार्य भी काफ़ी धीमी रफ्तार से चल रहे हैं। सेकंड एंट्री जो खंडवा के बाशिंदों की दशकों पुरानी मांग थी, उसको अब जाकर पूरा किया जाना था, लेकिन इस वर्ष भी यह कार्य पूरा हो पाएगा ऐसा कम ही चांस यहाँ पर नज़र आ रहा है। बहरहाल हम सभी मार्च महीने का इंतज़ार कर रहे हैं, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण खंडवा सनावद सेक्शन को शुरू करने की दिशा में साबित हो सकता है। यदि मध्य रेलवे संबंधित मशीनरी और सामग्री आते से ही कार्य की शुरुआत कर दे और ब्लॉक की घोषणा करके जो नॉन इंटरलॉकिंग वगैरह का कार्य है वह शुरू कर दे, तो तय समय सीमा से पूर्व यह कार्य पूरा किया जा सकता है। लेकिन हम मध्य रेलवे की मंशा इस पूरे कार्य में शुरू से ही देखते आ रहे हैं, काफ़ी ढील-पोल उन्होंने बरती है। खैर जो हुआ सो हुआ, अब उनके पास में यह सुनहरा मौका है, देखते हैं वे इसे अपने अंजाम तक समय सीमा के पूर्व पहुंचाते हैं या नहीं।
आप सभी हमारे वीडियो के माध्यम से यह जानकारियाँ समय समय पर देखते आ रहे हैं। आपकी राय हमारे लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होती है, इसलिए हमें कमेंट देकर अपने मत से अवगत जरूर कराएं। आप सभी का धन्यवाद।